Good morning, uh, dear students and faculty members. Uh, welcome my agri boost learning e agriculture education platform. मैं पहले भी दो लेक्चर मेरे अपलोड हो चुके हैं इस यूट्यूब चैनल में, जिसमें से आज तीसरा लेक्चर है फील्ड क्रॉप पेस्ट की सीरीज में ही maize pest and their management. So let's start now. First insect है जो मेज की क्रॉप में अटैक करता है वो है स्टेम फ्लाई। एथेरिगोना ओरिएंटेलिस बोलते हैं या एथेरिगोना सोकाटा भी है जो अटैक करती है, आ, जिसका कॉमनली डैमेज सिम्टम्स जो मैगट्स, चूँकि जो भी फ्लाई होती हैं या डिप्टेरा आर्डर से जो भी बिलोंग करती हैं, आ, उनका आ, जो अटैकिंग स्टेज होती है वो मैगट होती है। ये मैगट, मैगट क्या करती है कि जो न्यू ग्रोविंग शूट्स होते हैं, न्यू यंग्स होते हैं, इस तरीके से देख लीजिए, ये, ये जो न्यू यंग्स होते हैं, न्यू यंग्स को आ, ये अपना शिकार बनाता है, आ, उस पर होस्ट के रूप में उन्हीं को ही सबसे ज़्यादा अटैक करता है। और उस समय ये जो न्यू ग्रोथ कर रहा प्लांट्स होता है, इस प्लांट्स में अटैक करता है, तो जो ये जो न्यू शूट्स होती हैं, न्यू शूट्स क्या है कि सूखने लगती है, ऐसे टाइप्स में सूखने लगती है। इसी कंडीशन को ही हम डेड हार्ट बोलते हैं। आ, आ, ये आपका जो एडल्ट होता है, एडल्ट होता है, एडल्ट इसका स्मॉल ग्रे कलर का होता है। अगला इंसेक्ट है स्टेम बोरर चिलोपार्टेलस। इसका जो डैमेज सिम्टम्स है, जो central shoots withers and leading to dead hearts, वही आ, इसका भी सिम्टम्स है। चूँकि ये जो आ, जब ये अटैक करता है तो अटैक के टाइम पर ये जो लीव्स होती हैं, लीव्स में कुछ वाइट कलर के पैच टाइप के बनते हैं, इस तरीके के देख लीजिए, इस तरीके के कुछ वाइट वाइट कलर के जिस जगह पे अटैक करता है उस तरीके के वाइट कलर के पैच टाइप के बनते हैं। और इसमें भी ये जो न्यू या डेड हार्ट की जो स्थिति होती है, जो मैंने पिछले इंसेक्ट में भी बताया, तो उसी तरीके से इसमें भी डेड हार्ट की स्थिति इसमें भी आती है। और इसका जो जो लार्वी होता है वो क्या करता है, जो जो मिड रिप्स होती है, मिड रिप्स के ज़रिए ये आपका जो स्टेम्स है, स्टेम को भी स्टेम्स में भी अंदर पहुँच जाता है और जो इंटरनल टिश्यू होते हैं उनको डैमेज करता है। इस तरीके से ये आपका ये आपका प्लांट्स है, यही इसी तरीके से इसमें ऐसे टाइप्स की लीव्स निकली रहती है जहाँ से ये अपना क्राउलिंग करता है और अपना अंदर आ जाता है। तो उसको अपना बोर करता है और बोर करने के बाद उसी के अंदर से अंदर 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 ये सारा जो नोट्स वगैरह होते हैं उसी के समीप ही ये काफ़ी सारे बोर करता है। और इसी आ, इसी कंडीशन को ही आ, हम शॉर्ट होल का सिम्टम्स दे देते हैं, जो अंदर से जाता है, जो लिप्स होती है, लिप्स के ज़रिए अंदर पहुँचता है और अंदर से ही ये ये ऐसे ऐसे टाइप्स के होल्स करता है, इसीलिए हम इसको शॉर्ट होल्स का सिम्टम्स बोलते हैं। वैसे ये जो स्टेम्स है, स्टेम्स में अंदर ही अंदर एक टनल टाइप का बना लेता है इसका कैटरपिलर। चूँकि डेड हार्ट की स्थिति तभी आती है जब अंदर से जो उसका टिश्यू होता है आपका फ्लोएम जाइलम वगैरह, इनको जब डैमेज कर देता है तो उस कंडीशन में ही इसका सबसे ज़्यादा डेड हार्ट की स्थिति आता है। तो ज़ाहिर सी बात है डेड हार्ट की स्थिति अगर आ रही है तो अंदर से जो इसका टिश्यू होता है, टिश्यू में एक टनल टनल टाइप का बना लेता है। इसका जो आइडेंटिफिकेशन अगर देखें इस पेस्ट का आइडेंटिफिकेशन में इसका लार्वा है और एडल्ट है। जो इसका लार्वा है वो आपका येलो ब्राउन कलर का आ, होता है और इसका जो हेड है वो ब्राउन कलर का होता है। और अगर एडल्ट की बात करें तो एडल्ट इसका मोथ होता है, मोथ बोलते हैं इसके एडल्ट को। और इसका जो साइज़ होता है मीडियम होता है और एक्स्ट्रा कलर, एक्स्ट्रा कलर मतलब एकदम प्योर ब्राउन बोल सकते हैं उसको, मतलब पुआल, जैसे राइस का पुआल होता है, पुआल के कलर का ही एक्स्ट्रा कलर होता है उसको, इसी को हम एक्स्ट्रा कलर बोल देते हैं इस टाइप्स का। तो मैनेजमेंट है, मैनेजमेंट में आपका जब आ, हमें ये जिस समय सोविंग करते हैं, सोविंग करने के टाइम पर फोर टेन परसेंट या टेन जी दस किलोग्राम प्रति हेक्टेयर की दर से अगर हम इसमें as a time of sowing अगर स्प्रे कर देते हैं या डस्टिंग कर देते हैं तो उस समय इसमें काफ़ी हद तक कंट्रोल पाया जा सकता है। पिंक बोरर है, पिंक स्टेम बोरर, जिसको ससेमिया इन्फेरेंस बोलते हैं, इसका साइंटिफिक नेम है ससेमिया इन्फेरेंस। इसका जो सिम्टम्स हैं, इसका जो लार्वा होता है, लार्वा आ, इसका पिंक कलर का होता है, ये ये लार्वा है, ये लार्वा है, इसका जो पिंक कलर का लार्वा होता है और इसमें भी डेड हार्ट की ही सिम्टम्स शो करता है, क्योंकि इसका जो लार्वा है देखिए स्टेम के अंदर है, ये ये स्टेम के अंदर इसका भी लार्वा पहुंच जाता है, तो सेम उसी तरीके की कंडीशन है, ये भी अपना शो आउट करता है। और इसका इसकी कंडीशन में भी इसका जो आ, जो मेजर डैमेजिंग सिम्टम्स है जो प्लांट में शो करता है वो होता है डेड हार्ट्स। तो आ, जो इन अगर आइडेंटिफिकेशन क्राइटेरिया की बात करें पेस्ट की, तो एक जो एग्स का एग लेइंग करता है वो क्या है कि बीड लाइक लेड देता है। बीड लाइक मतलब इस तरीके से आ, ये आपका जैसे एक ये आपका लिप्स है और लिप्स के अगर एक सर एक तरफ से दिया तो इस तरीके से बीड लाइक बीड लाइक ऐसे ऐसे टाइप में ये इसमें बीड्स टाइप की बन जाया करती हैं। जो लार्वा है पिंकिश ब्राउन और डार्क हेड कलर का, ये लार्वा इस लार्वे की बात कर रहा है। और एडल्ट है, एडल्ट इसका जो एक्स्ट्रा कलर का एडल्ट होता है। कामवार्म, कॉर्नवार्म है, इसको हेलिकोवर्पा आर्मीजेरा के नाम से जाना जाता है। और ये अगर दूसरे कंडीशन में बोलें तो कुछ ग्राम है जिसमें पॉड बोरर के नाम से जाना जाता है, लेकिन यहाँ पर इसको कॉर्न वार्म के नाम से जाना जाता है। आ, इसका जो मेजर सिम्टम्स है डैमेज का, वो जो लार्वा है, लार्वा क्या करता है कि इसका आ, जो सिल्क्स होता है, चूँकि ये ये जब कॉर्न होता है, ये क्या है कि न्यू डेवलप हो रहा होता है, इसी के अंदर ये जो चारों तरफ से पेटसिल टाइप का रोल निभाता है ये लिप्स, ये ये लिप्स क्या है कि सराउंडिंग मेज का बंद किए रहता है, अंदर से पूरे ग्रेन को ढके रहता है। अब ये लिप्स के अंदर ना कुछ एक सिल्कन कलर की, ये सिल्कन टाइप्स की सिल्क होती हैं, जो ऐसा लगता है hair hair hairy like structure types का होता है। तो ये क्या करता है ये इंसेक्ट उसको सबसे पहले उसी जो हेयर लाइक स्ट्रक्चर होती है उसको सिल्क्स सिल्क्स बोलते हैं। आ, वो सिल्क क्या करता है उसको सिल्क्स को अटैक करता है, उसको खाता है और इसके बाद जैसे उस सिल्क को खा लेता है तो जो दाने होते हैं अंदर के, उन दानों को आ, खाना शुरू कर देता है। और इसी तरीके से जो जो ग्रेन्स होते हैं, ग्रेन्स जो आपका कॉर्न्स होता है, कॉर्न के ऊपर देखना तो इस तरीके से उसमें ऐसे लगेगा कि होल बने हुए हैं। आइडेंटिफिकेशन ऑफ पेस्ट, एग है, egg spherical in shape and creamy white colour और लेड स्लाइटली एक्स होते हैं। जो लार्वा है, लार्वा इसका काफ़ी वेरिएशंस होता है, लेकिन फिर भी ग्रीन कलर का इसका लार्वा ग्रीन से लेकर के ब्राउन कलर का तक देखने को मिल सकता है।
वेरिएशन इसलिए होता है क्योंकि काफ़ी इसके लार्वा है, लार्वा में कई सारे स्टार होते हैं, सभी स्टार में अलग अलग टाइप का इसका कलर बदलने लगता है। प्यूपा है, आ, प्यूपा इसका ब्राउन कलर का होता है, जो सोइल्स में जाकर के अपनी प्यूपेशन स्टेज करता है और या तो फिर लीव्स में या तो पॉड में या तो डेब्रिस में, जिस समय हार्वेस्टिंग कर देते हैं तो वेस्ट मटेरियल डेब्रिस होता है, डेब्रिस में भी ये अपना आ, आ, प्यूपल स्टेज करता है और इसके बाद एडल्ट बन जाता है। एडल्ट इसका ब्राउन येलो कलर का एडल्ट होता है और इसके जो फोर विंग्स होते हैं वो ऑलिव ग्रीन या पेल ब्राउन्स होते हैं। Thanks thanks for watching my YouTube channel agri boost learning and.